अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Khan's Kitchen में आपका स्वागत है। मेरा नाम है वजीउर रहमान ख़ान। पिछला वीडियो जो मैंने अपलोड किया था जिसमें मैंने वेडिंग दिखाई थी, उसके अंदर मैंने आपको दिखाया था हकीम बावर्ची के पोते एजाज़ भाई kali mirch chicken बना रहे हैं। तो उसमें जो प्रोफेशनल लोग हैं उनके लिए तो बहुत इजी थी रेसिपी, और जो लोग सीखने वाले हैं शायद उनके लिए थोड़ी सी डिफ़िकल्ट थी। तो उसके लिए काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे पास कि दोबारा से इसकी रेसिपी ऐड कर दीजिए। तो ये वो रेसिपी मैं आपके लिए वन के जी के हिसाब से अपलोड कर रहा हूँ। तो ये एक के जी चिकन है हमारे पास, और ये वो ऑयल है जिसके अंदर तकरीबन साढ़े तीन सौ ग्राम हमने प्याज को ब्राउन किया था। सेम ऑयल के अंदर हम चिकन को ऐड कर देंगे और साथ ही इसमें ऐड करेंगे तकरीबन 200 ग्राम दही, 20-25 काली मिर्च ऐड करेंगे इसके अंदर। kali mirch chicken बन रहा है तो काली मिर्च तो जाना इसके अंदर लाजमी है। कोशिश करें कि अच्छी क्वालिटी का बड़ा दाना हो काली मिर्च का। हाफ टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा कोरिएंडर पाउडर ऐड करेंगे। तो ये बिल्कुल एग्जैक्टली वही रेसिपी है जो एजाज़ भाई ने बनाई थी शादी के अंदर। वैसे तो बहुत तरह से बनता है kali mirch chicken, अलग अलग रेसिपीज़ हैं लोगों की। बहुत ही आसान रेसिपी है ये और बहुत ही जल्दी बन जाती है। नमक स्वाद अनुसार, डेढ़ टेबल स्पून इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। और जो एजाज़ भाई ने डाला था वो बहुत पतला था, उसी में पानी भी एक तरह से ऐड हो गया था इसके अंदर, तो हम पानी बाद में ऐड करेंगे ज़रूरत पड़ने पर। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद इसको हम कुकिंग के लिए रख देंगे मीडियम हीट पर। तो जब तक ये कुक हो रहा है इस बीच में मैं आपको नेक्स्ट स्टेप दिखा देता हूँ। ये हमारे पास मावा है, थोड़ा सा, तकरीबन 80 ग्राम है ये। अब इसके थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। तो जैसे कि आपने देखा होगा एजाज़ भाई ने भी इसको इस तरह से क्रश कर लिया था। और क्रश करने के बाद इसके अंदर ये नारियल का बुरादा ऐड कर लेंगे। यानी कि समझ लें जितना दिखने में मावा है उतना ही क्वांटिटी में नारियल पाउडर है। ये समझ लें कि वज़न में तो कम होगा नारियल पाउडर, बट अगर आप दो अलग अलग पोर्शन में मेज़रमेंट लेंगे तो दोनों की क्वांटिटी तकरीबन सेम होगी। वज़न के हिसाब से नहीं, मेज़रमेंट के हिसाब से। अगर आप एक कप में रखते हैं मावा क्रश करके, तो अगर वो आधा कप है तो आधा कप ही आप इसके अंदर नारियल का बुरादा मिला दें। तो नारियल का बुरादा और खोया मिक्स कर देते हैं। और अब चलते हैं, चेक करते हैं कि हमारा चिकन की क्या कंडीशन है। तो देखें चिकन हमारा रेडी हो चुका है तकरीबन हाफ डन से ज़्यादा। तो अब इसको हम निकाल लेंगे।
तो हमने इसमें पानी नहीं ऐड किया था अभी तक, तो अब इसको सेपरेट कर लेते हैं। और इसमें थोड़ा सा हमने पानी ऐड किया है क्योंकि बिल्कुल ये ड्राई था। अब इसमें ये हम एक उबाल आने के बाद नारियल का बुरादा और मावा ऐड कर देते हैं और इसको कुक करेंगे पाँच छः मिनट, क्योंकि नारियल में हल्की सी एक नारियल की स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होती है, वो थोड़ी सी दब जाएगी कुक होने के बाद।
अब ये ब्राउन ऑनियन है, इसको बारीक क्रश कर
इसे क्रश कर लेंगे, बारीक पीसना नहीं है, क्रश करना है। इस बात का ख्याल रखें कि बिल्कुल आपकी प्याज जो है वो क्रिस्पी होनी चाहिए। और इस तरह से आप इसको क्रश कर लें खूब अच्छे से बारीक, या इसको कूट लें और इसके बाद इसको हम इसमें मिक्स कर देंगे। बहुत से लोग इसके अंदर, अ, प्याज जो है वो हल्की सी बस फ्राई करते हैं ट्रांसपेरेंट होने तक, और साथ में काजू का पेस्ट भी इसमें ऐड करते हैं। बट जो एजाज़ भाई ने डाली थी इसके अंदर ब्राउन ऑनियन डाली थी और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आया था। तो आप भी इसको एक बार ट्राई कीजिए ज़रूर। तीन चार मिनट इसको अच्छी तरह से भून लें हल्की आंच पर।
अब इसको हल्की आंच पे मसाला।
इसके बाद इसके अंदर हमने जो चिकन को सेपरेट किया था वो ऐड कर देंगे। अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे, एक दो मिनट इसी तरह से इसको चलाएंगे और उसके बाद हम इसको दम में आने के लिए छोड़ देंगे। स्लो हीट पर कवर करके रख देंगे इसको। और इस बीच में मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आधा टेबल स्पून हमने ब्लैक पेपर और लिया है, क्योंकि ये काली मिर्च चिकन है तो इसके अंदर काली मिर्च का अरोमा भी आना चाहिए और थोड़ा सा उसका स्पार्क भी आना चाहिए। तो इसको हमने क्रश कर लिया है। अब इसको हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो थोड़ी सी क्वांटिटी इसकी ब्लैक पेपर की ज़्यादा ले सकते हैं, मैंने थोड़ा सा इसको माइल्ड बनाया है। तो इससे बहुत ही अच्छी फ्रेश फ्रेगनेंस आएगी इसकी काली मिर्च की और एक अच्छा सा पंच आएगा इसमें। इसके अलावा कोई और मसाला ना डालें, क्योंकि कोई भी मसाला आप डालेंगे तो काली मिर्च की जो का जो अरोमा है वो उसको दबा देगा। जैसे बहुत से लोग इसके अंदर, अ, गरम मसाला ऐड कर देते हैं या जायफल जावित्री ऐड कर देते हैं, तो हरी इलायची वगैरह कुछ भी इसके अंदर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब टाइम है इसको डिश आउट करने का। गार्निश करेंगे इसको जिंजर जूलियन, हरी मिर्च, लेमन, ब्लैक पेपर के साथ। दोस्तों इस बार बकरा ईद स्पेशल में आपके लिए बहुत ही बेहतरीन कलेजी का टिक्का लेकर आ रहा हूँ। आपने शायद इससे पहले ये रेसिपी आपने नहीं देखी होगी। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। दुआ में याद रखिए। इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।